किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं देव मौर्य और आप देख रहे हैं smart Kisan यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो एप्पल बेर की हम खेती किए थे इसमें हमारा अनुभव क्या रहा और हम कितना एप्पल बेर की खेती से कमाए और साथ ही एप्पल बेर के खेत में जो हम खेती किए थे उससे हम कितना कमाए। और इसके साथ साथ ये फाइनल वीडियो है, तो ऐसे में जब हमारा फल टूट जाता है तो इसकी कटाई छटाई किस तरह से की जाती है ये भी, और उसके बाद हम इसमें कौन सी फसल लेंगे, कौन सी स्ट्रेटजी हम अपनाएंगे, तो वो भी आप लोगों को बताएंगे। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन दबा करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, तभी आप लोगों को पूरी जानकारी मिल पाएगी। जैसा कि आप लोग वाइट बोर्ड की हमारी वीडियो तो पसंद कर ही रहे हैं, लेकिन कई लोग हैं सिर्फ एक ही वीडियो देख करके बोल देते हैं कि प्रैक्टिकल। देखिए, प्रैक्टिकल की काफ़ी सारी वीडियो ऑलरेडी मौजूद है, आप लोग उन चीज़ों को भी देखिए। तो एप्पल बेर की खेती का हम शुरुआत करते हैं और शुरू से एक एक पॉइंट हम आप लोगों को बताते हैं। अभी जो हम यहाँ पर खेती किए थे ये साढ़े चार सौ पौधे किए थे, लेकिन हम जो आपको यहाँ पर मौके पे आंकड़े देंगे आसानी से समझने के लिए, ये एक एकड़ का आंकड़ा आप लोगों को हम उपलब्ध करवाएंगे। तो देखिए, ये जो हमारा खेत है, आप लोग जो इसके पहले की वीडियो है बेचने की, तोड़ने की, देखभाल की, रोपाई की, सारी वीडियो का लिंक हम नीचे दिए हैं, आप वहां से जा करके उसको बाद में अभी देख लीजिएगा। तो आप एक बार हम आप लोगों को खेत का भ्रमण करवा देते हैं। ये आज ही सुबह जोताई हुई है और ये जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आज है तेईस फरवरी दो हज़ार बीस और शाम को चार बज के पैंतालीस मिनट उनचास सेकेंड इस समय हो रहे हैं। और ये आप लोग खेत देख रहे हैं, इस समय इसकी कटाई और छटाई हो गई है। तो सबसे पहले हम आप लोगों को ये टॉपिक ही ख़त्म कर देते हैं, कटाई और छटाई किस तरह से होगा। तो जैसा कि आप सब यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये हमारा जो है पेड़ है और इसकी इस तरह से कटाई छटाई हुई है, जितने भी मुख्य तने थे। तो अब जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये हमारा एक तना था, इतना मोटा अंदाज़ा आप लगा लीजिए। और इसको हम तकरीबन आठ से दस इंच के बाद हम इसकी कटाई किए और ये जो उपशाखा थी इसको इतने से हम काट दिए। इसको हमेशा काटते समय एक चीज़ का ध्यान ये रखना होता है कि ये जो है हमारा प्लेन कटना चाहिए, तो इसकी वजह से हम इसे चेनसा या आरी से काट सकते हैं, ये अच्छा रहेगा। जो हमारी कुल्हाड़ी होती है इसकी सहायता से मत कीजिए, नहीं तो आपका जो पूरा पेड़ है ये डैमेज होता है। और किस तरह से हम कर रहे थे आरी से, इसको हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से दिखा भी दे रहे हैं। तो ये हो गया कि हम इसकी कटाई छटाई क्यों आ, आ, कैसे किए। अब ये कटाई छटाई क्यों की जाती है, देखिए जो एप्पल बेर का पौधा होता है इसमें जितनी नई शाखाएं आएंगी उन पे बहुत सारे फल लगते हैं, और जो पुरानी शाखाएं आती हैं उस पे ऐसा नहीं है कि फल नहीं लगता है, फल लगता है, लेकिन जो नई शाखाएं होती हैं उसकी अपेक्षा इसमें फल बहुत ही कम लगते हैं। इस वजह से इसकी हर साल कटाई छटाई की जाती है जब आपके फल टूट जाते हैं।
तो जो हमारा फल फाइनल तोड़ने का समय रहा है ये फरवरी रहा है लास्ट, और ये जो फल हम फल इसका तोड़ रहे हैं ये हम दिसंबर से लगभग तुड़ाई कर रहे हैं। तो दिसंबर, जनवरी और फरवरी, ये तीन महीनों में हम इसकी फल की तुड़ाई किए और इसकी हम बिक्री किए। तो अब हम कहानी शुरू करते हैं जब हम इसकी रोपाई किए थे वहाँ से। जब इसके हम रोपाई किए थे था अप्रैल 2019। अप्रैल 2019 में हम यहाँ पर पूरे साढ़े चार सौ पौधे रोपण किए थे और उसके बाद ये बढ़ करके दिसंबर में बढ़िया से विकास कर गया और उसके बाद जो है हमें सितंबर में फूल आना शुरू हो गया। दरअसल देखिए, ये जो पौधा होता है ये आपका जो जैसे जब गर्मी का महीना होता है जैसे जून तक, तो ऐसे में आपका पौधा धीरे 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 विकास करता रहेगा और जैसे ही पहली बरसात होती है ये भूत बन कर के विकास करने लगता है। तो ऐसे में जो है जुलाई से लेकर के सितंबर तक का जो महीना होता है पूरे खेत में छा जाता है। तो ये हो गई पहली बात। अब जो है हमारा जो सितंबर में फूल आया और दिसंबर से हमारी तोड़ाई हो गई और इसमें जो है हम अपनी बिक्री कर दिए। तो इतने महीने के अंदर ही हम एक फसल ये हमारी हो गई, एक फसल की ये हमारी कहानी है। अब जब हमारी दिसंबर 2020 में, अब जब कि हमारी फरवरी 2020 में इसकी तोड़ाई ख़त्म हो गई तो हम इसमें फिर से तैयारी कर रहे हैं। अब यहाँ पर जब हम इसकी रोपाई किए थे एप्पल बेर के पौधे की, तो इसके पहले ही हम इस खेत में एक और फसल काटे थे एप्पल बेर की फसल काटने से पहले। तो वो था ये कि उसकी वीडियो का हम लिंक दिए हैं, नीचे जा करके देख सकते हैं। इसमें हम तरबूज लगाए थे। तो जो हम इसमें तरबूज लगाए थे वो हमारा तरबूज जो है एक एकड़ में लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपये की अर्निंग हुई थी या कमाई हुई थी। और इसमें जो तरबूज हम बेचे थे हाईएस्ट रेट अट्ठारह रुपये किलो थोक था और सबसे जो कम रेट था वो था हमारा नौ रुपये प्रति किलो थोक रेट। तो इस तरह से जो हमारा तरबूज था ये लगभग एक लाख बीस हज़ार के करीब एक एकड़ में उत्पादन दिया था। अब हमारा मई जो है लास्ट में तरबूज खाली हो गया और उसके बाद फिर हम देखभाल करके छोड़ दिए और उसके बाद हमारी एप्पल बेर विकास कर रही है, उसकी हम देखभाल किए जा रहे हैं। और जो ये हम आप लोगों को खेत दिखा रहे हैं ये हमारा खेत बलुई मिट्टी का है। जैसा कि आप लोगों को वीडियो से पता ही चल जा रहा होगा कि ये जो है लगभग हल्की लाल मिट्टी रखे हुए है। इस मिट्टी में लोग धान नहीं उगा पाते हैं और हम इसमें फल उगा करके वो भी अच्छा प्रोडक्शन हम बोल सकते हैं उसको किए। तो अब जो हमारा तरबूज जब कट गया तो बेर विकास किए जा रही है। उसके बाद इसमें हम गोभी लगाए, लेकिन हमारी गोभी मारी गई। हमारी गोभी मारी गई बारिश की वजह से, और साथ में जो बलुई मिट्टी का खेत होता है, ऐसे में अगर आपकी बारिश हो जाती है तो जो गोभी होती है ये विकास ही नहीं करती है, बहुत लंबा खींच देती है। तो हमारी गोभी भी मारी गई और उसके साथ साथ हम जो है इसमें लगाए थे मिर्चा, तो हमारा जो मिर्चा वाली फसल थी वो भी मारी गई। तो इस तरह से हमारी दो फसलें इसमें मारी गई, नहीं तो हमारी दो फसल और भी जुड़ी होती। अब हमारा सिर्फ इसमें पैसा दिया जो हमारा तरबूज था, तो तरबूज हमारा पैसा दिया। और उसके बाद एप्पल बेर की अब ये जो कहानी है ये है कि जब हम इसकी देख रेख करके उत्पादन लिए और बिक्री किए, तो बिक्री की वीडियो तो आप लोगों को पहले ही हम दिखाए थे और काफ़ी लोगों ने उसे देखा और पसंद भी किया था। तो अब जब हमारी बेर बिकनी शुरू हुई तो पहले तो ख़रीदार उस तरह से आ रहे थे, तो हम ऐसा किए कि हमारे यहाँ जो छोटी सब्जी वाली मंडी है उसमें हम अपना फल ले जा कर के गिरा दिए। और वहाँ पर जो ख़रीदार थे, क्योंकि जो बैर होती है इससे काफ़ी लोग परिचित होते हैं और काफ़ी लोग पसंद भी करते हैं, तो ऐसे में आ, हमारे घर पे लोग आ गए और इसमें एक्स्ट्रा पैसा लोगों ने दिया था। तो उस तरह से हम इसकी बिक्री किए और जो है बहुत ही आसानी से हमारी बिक्री हो गई जब हम लोकल मार्केट में उतार दिए। इस वजह से आसानी कर रहे हैं क्योंकि जो बड़े खरीदार आ रहे थे वो ऑलरेडी तो खरीद ही रहे थे, लेकिन जब हमारे छोटे खरीदार आने लगे तो वो बहुत सारा पैसा एक्स्ट्रा दे के जाने लगे थे। तो ये कहानी थी। अब हमारा जो एप्पल बेर थी ये एक एकड़ में तकरीबन हमारा 300 पेड़ लगा हुआ है। एक पेड़ से जो हम फाइनल कैलकुलेशन किए तो उसमें हमारा आया है जो प्रति पौधा वजन था ये 30 किलो आया है। और जो हमारी बैर बिकी है ये बाईस रुपये, पच्चीस रुपये, अट्ठाईस रुपये और ये पैंतीस रुपये हाईएस्ट रेट में बिकी है। तो जो हम औसत निकाले हैं वो हमारा आया है अट्ठाईस रुपये। तो इस तरह अगर हम 300 पेड़ों का देखें तो लगभग हमारा ढाई लाख रुपए बनता है। तो अब हमारा ढाई लाख रुपए से एप्पल बेर से कमाई हुई और एक लाख बीस हज़ार रुपये हमारा आ गया तरबूज से। तो इस तरह से अगर हम देखें तो हमारा हो गया तीन लाख सत्तर हज़ार रुपये लगभग एक एकड़ खेत से एक साल में, जबकि दो फसल इसमें ऑलरेडी मारी गई थी। तो जो एप्पल बेर की खेती होती है इसको आप बहुत ही आसानी से जो है इसमें लतेदार फसलें, वो फसलें जो दो फीट से नीची होती हैं उसको उसको आप आसानी से उगा सकते हैं। और एक चीज़ और भी हम आप लोगों को बता दें कि जो भी किसान भाई जब ठंड ख़त्म होने लगती है ऐसे में गन्ना की बुआई करते हैं तो गन्ने में वो तरबूज की खेती कर सकते हैं। इसमें आपको अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, हम तरबूज की वीडियो में इसको बताना भूल गए थे। तो ये हमारा रहा, इस तरह से हम इसमें पैसे कमाए। और अब जो खेत है हम इसकी जोताई किए हैं, आज सुबह में ही जोताई हुई। दरअसल उस समय भी हम वीडियो रिकॉर्ड करने आए थे, लेकिन थोड़ी तबीयत डाउन होने की वजह से सुबह का समय भी था, ठंडा मौसम था, इस वजह से हम फिर वापस चले गए। तो फिर अब ये जब शाम हुई है तो हम यहाँ पर मौके पे आए हैं, वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो अभी देखिए, जैसा कि ये हमारा मेड़ हम बनाए हुए थे, इस पर हमारी बैर लगी हुई थी, ये नाली थी, बाद में इसको मेड़ में परिवर्तित किया गया कुछ कारणों की वजह से। अब जो है ये मेड़ तोड़ी जाएगी, अब फिर इस पर हम नाली बनाएंगे और फिर इसमें हम अब तरबूज की खेती करेंगे। तो ये जो हमारी तरबूज की खेती होगी ये हमारी ख़त्म हो जाएगी मई लास्ट में। अब जब मई लास्ट में हमारी ख़त्म हो जाती है तो फिर हम पूरा ध्यान अपना फोकस कर देंगे अपने एप्पल बेर पे। तो इस तरह से हमारा अब पहली साल में बलुई मिट्टी होते हुए, जिसमें कुछ लीलगाह भी खा गए थे और कुछ पिताजी बोले थे ये तो बड़ा ज़्यादा फल लगा हुआ है, ऐसे में अगर जो फल गिर रहा है उसको भी रोक लोगे तो ये गूदेदार नहीं होगा। तो अब क्या करें, थोड़ा बहुत तो मानना था। तो हमने कहा चलिए अच्छा ठीक है, आपकी भी बात हम मान लेते हैं। तो फिर उनकी वजह से भी जो है इसमें प्रोडक्शन घिरा घट गया। तो ओवरऑल जो हमें मिला ये तीस किलो का मिला। ये जो हम आप लोगों को बता रहे हैं वास्तविकता है। अब जो हमारा तीस किलो मिला वजन, और उसके बाद अब हम कोशिश ये करेंगे कि अगली साल इसी मतलब अब की बार जो 2020 दिसंबर आएगा और ऐसे में हमें काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन मिले। ऐसा नहीं है कि हम आप लोगों को हमेशा बताते रहे हैं कि इसमें इतना पैसा इतना पैसा है। कई लोगों को लगेगा यार ये झूठ भी तो बोल सकता है। तो उन सभी चीज़ों का निस्तारण हम यहाँ करेंगे। जो हमारी फसल में घाटा हुआ है उसकी वीडियो भी हम लेके आने वाले हैं, वो सब भी आप देखिएगा। ये नहीं है कि हम सिर्फ फ़ायदा आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो ये स्थिति रही। अब कौन से किसान एप्पल बेर की खेती करे और कौन से किसान नहीं करे। देखिए, अगर आप जो है मतलब उत्तर प्रदेश से हैं तो ऐसे में आप एप्पल बेर की खेती कीजिए। मार्केट में रिसर्च करने की आप लोगों को आवश्यकता नहीं है, बिक जाएगी, आसानी से बिक जाएगी। अब आपके क्षेत्र में एप्पल बेर कितने रुपए किलो बिक सकती है, तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि आप अपने क्षेत्र में चले जाइए और वहाँ पर जितने में फुटकर लोग बेच रहे हैं, जैसे मान लीजिए अगर अस्सी रुपये किलो बेच रहे हैं ए ग्रेड की एप्पल, तो ऐसे में आप मान के चलिए कि जो आप ए ग्रेड का उत्पादन करेंगे तो आपका लगभग पैंतीस रुपये से चालीस रुपये के बीच में ए ग्रेड वाली जाएगी। अगर वहाँ पर जितना भी है उससे जो है आधा आप कम कर लीजिए, उतने में आप बेचेंगे। अब काफ़ी किसान भाई कहेंगे कि हमारे यहाँ तो इतने में बिक रही है, दो रुपये किलो बिक रही है, एक रुपये किलो बिक रही है। तो देखिए, हम आपकी बात मानते हैं कि इतने में आपके यहाँ बिक रही होगी, पर हमारे यहाँ इतने में बिकी। अब ये हम जो हमारी ब्रोकली की वीडियो आने वाली है वो भी हमारी वीडियो आप लोग देखिएगा। तो अब देखिए, जिन क्षेत्रों में एप्पल बेर का रेट डाउन है ऑलरेडी और वह किसान उनके क्षेत्रों में एप्पल बेर की खेती भी ज़्यादा होती है, तो ऐसे में हम साफ शब्दों में कहते हैं आप सब खेती मत कीजिएगा। अगर रेट नहीं मिलता है तो सोने की भी खेती मत कीजिए, और अगर रेट अच्छा मिलता है तो चाहे जिस चीज़ की खेती कीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो किसानों के लिए यही हित में होगा। तो आप लोगों ने देखा हम किस तरह से किए, और इसके पीछे हम काफ़ी मेहनत भी किए थे, लेकिन उस मेहनत को कई लोग नहीं देख पाते हैं कि हम कितना किए। कि बलुई मिट्टी में हमें जो उपजाना होता है बहुत ही मुश्किल होता है। यहाँ पर जो लोग गन्ना लगाते हैं उनका गन्ना अच्छा प्रोडक्शन नहीं देता है, धान की खेती करते ही नहीं है। और जब इस समय का मौसम आता है तब लोग करते हैं। इसमें हम पहले केले की खेती कर चुके हैं, जो केले का अनुभव था, केले की बिक्री का वीडियो था, वो प्ले लिस्ट हम दे दे रहे हैं, आप लोग उसको भी जा कर के देख लीजिएगा। इसी खेत में हम केला लगाए थे और इसी में हम उत्पादन करके दिखाए थे। तब उस समय जो है गर्मी का महीना था, तब हम आप लोगों को दिखाए थे कि इस क्षेत्र में कोई खेती नहीं करता है गर्मियों में। कारण ये है कि ये बलुई मिट्टी है और इसमें उत्पादन लेना बहुत ही मुश्किल होता है। तो ये सारी चीज़ें रही। कई किसानों को लगता है कि अच्छा ये इतनी लंबी वीडियो है। देखिए, कोई चीज़ अगर हम आपको बताना चाह रहे हैं, ऐसे में हमें पूरी भूमिका बतानी पड़ती है, जिससे वह किसान ज़रूर फ़ायदा उठाए जो करना चाहता है, और जो नहीं करना चाहता है उन्हें वो इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए होती है। नॉर्मली वन लाइनर इन्फॉर्मेशन आपको तो हर जगह मिल जाएगी, लेकिन आपको वो इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है जो आपको जो है खेती करने के दौरान चाहिए होती है, वास्तविक अनुभव। तो आप लोगों ने देखा है किस तरह से है। हाँ, एप्पल बेर की जो खेती करना चाहते हैं किसान, उनकी हम पूरी सहायता करेंगे। अगर वो संपर्क करना चाहते हैं एप्पल बेर की खेती से संबंधित, तो हम नीचे जो है संपर्क नंबर दे रहे हैं, आप वहाँ से जा कर के संपर्क कर लीजिए और वो काफ़ी हेल्प करेंगे आपका ए टू जेड। कोई भी चीज़ है, चाहे पौधा हो, बीमारी हो, देख रेख हो, बिक्री हो, मदद करने की कोशिश करेंगे बिक्री में भी कि आपको मार्केटिंग कैसे करनी है। तो जैसे हम आप लोगों को बताए थे मार्केटिंग के लिए कि हम अपने यहाँ लोकल बाज़ार में ले गए, तो वहाँ के लोग उत्साहित हो गए, अच्छा ये हमारे यहाँ होता है, तो फिर वो लोग आ गए हमारे यहाँ। तो फिलहाल उस समय तो हम नहीं थे, और जिस समय हम थे उसकी वीडियो हम मौके पे हम बिक्री वाली रिकॉर्ड करके डाले हैं, आप लोग ज़रूर उसको देख लीजिए। फिलहाल ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा, और आपके क्षेत्र में एप्पल बेर फुटकर में क्या रेट बिक रहा है ये ज़रूर बताएं। जिससे देखिए आप लोग यहाँ अगर कमेंट करते हैं तो इससे कई किसान आते हैं, अच्छा देखते हैं, अच्छा ये किसान यहाँ से हैं और अच्छा यहाँ पर ये रेट चल रहा है। तो कई किसान होते हैं जिन्हें अपने एरिया का नहीं पता होता है, ऐसे में आपके कमेंट द्वारा उनको फ़ायदा पहुँचता है। तो इस वजह से भी आप लोग ये जानकारी देने की कोशिश किया कीजिए। तो आज जो वीडियो थी आज के लिए बस इतना ही, आ, शायद बहुत लंबी भी हो जाएगी। और अगर आप लोगों का कोई प्रश्न रह जाता है तो हमको ज़रूर बताइएगा, हम देने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल आप लोगों से मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान जय किसान।